हाई गाईस दिस इद विशाल and you're watching technical support विशाल गाईस आज की वीडियो में find की तरफ से काफी जो shopping निकल कर आ रही है चार जार रुपे की आपको shopping free में मिलेगी तो उसके दोस्तों जो एक क्या-क्या terms and conditions है उसके क्या-क्या rules रहेंगे उसके क्या criteria रहेंगे सारा कुछ process आपको इस वीडियो में समझाओंगा तो guys वीडियो सुरू से लेगा last तक देखना क्यूंकि कभी-कभी दोस्तों find में एक रुपे में आपको एक बार shopping हो गई थी एक बार दोस्तों आपको find पर 1500 से 2000 की shopping करनी तो उसके बदले में आपको 1500 की free shopping मिली थी बट उससे ही थोड़ा सा अलग है उससे ही रूल्स जो find ने अपनी तरफ से निकालाई ये काफी अलग रूल है और इसको दोस्तों आप समझोगे नहीं तो आपका हो सकता है दोस्तों 1500 से 2000 का loss हो जाए तो गैस चलिए वीडियो को start करते लेकिन उससे पहले दोस्तों अगर आपने हमारे टेलेग्राम चैनल को join नहीं है तो टेलेग्राम चैनल को join करने ना description में लिंक दिया हुआ है क्योंकि ऐसे काफी सारे offers दोस्तों सबस्तों पहले टेलेग्राम चैनल पर पोस्ट होते हैं तो गैस चलिए वीडियो को start करते हैं गैस सबसे पहले find की तरफ से मैं बता देता हूँ कि find ने अपनी एक sale launch करी और sale launch करने के सास्ता दोस्तों 17 तारीक यानि कि आज से 20 तारीक तक ये sale चलेगी इस sale में दोस्तों आपको 1500 रुपे है यानि कि 1499 रुपे है या फिर उससे ज प्रमो कोड के तुरू आपको shopping नहीं करनी है जो price value रहती है वो 1500 सही मतलब 1500 की रहनी चीए उसमें कोई भी discount वगेरा या फिर कुछ भी आपको प्रमो कोड नहीं लगाना है और shopping जिससे आप करोगे करने के बाद दोस्तों shopping करने के बाद ही आप दोस्तों इस sale के लिए eligible होग यानि की 1500 रुपे की जैसे आप shopping करोगे 3 दिन के अंदर 17, 18, 19, 20 यह 4 दिन के अंदर जैसे आप shopping कर लोगे 1500 के अंदर रुपे मतलब 1500 की उसके अंदर ही दोस्तों आपको जो है find की तरफ से एक प्रमो कोड दिया जाएगा जो की 8 परवरी और 8 मार्च को launch होगा यह आपको द कूपन मिलेगा उसके साथ ही दोस्तों एक दिन पहले ही आपके mobile नंबर पर जो आपका account है उसके साथ यह प्रोमो कोड लिंक रहेगा उस पर एक OTP बेज़ा जाएगा उसके तुरू दोस्तों आपको payment मतलब शोपिंग करनी पड़ेगी शोपिंग में आपका कोई भी criteria नही कर सकते हो फ्री के साथ दोस्तों आपको 129 रुपीज का additional charge देना पड़ेगा जयानि की 129 का आपको shipping charge देना पड़ेगा हर एक शोपिंग पर आपने 8 परवरी को करी आपने 8 मार्च को करी उसमें 129 का आपको charge देना पड़ेगा उसके साथ दोस्तों in case अगर कोई भी seller आपक product shipping नहीं करता है in case दोस्तों अगर आपका कोई भी product seller की तरफ से cancel कर दिया जाता है तो वो coupon दोस्तों आपको find की तरफ से refund नहीं दिया जाएगा यानि के दोस्तों अगर आपने कोई भी 2000 का समाद order किया और seller की तरफ से वो cancel कर दिया या फिर कुछ भी issue की वज़े से वो product cancel हो मतलब आप सुन लेना यह जो भी मैं बता रहा हूं इसको carefully सुन लेना तबी जाकर आप find पर shopping करना उसके साथ साथ दोस्तों अगर जैसा ही shopping चलती है shopping चलने के वे साथ साथ दोस्तों अगर कोई भी technical error find की website पर या find के app पर आता है तो आप find को claim नहीं कर सकती है हमारा जो coupon है वापस active कीजिए उस time period के अंदर अगर आपने वो coupon activate नहीं किया या in case कोई भी technical error की वज़े से आपका find का coupon activate नहीं होता है साथ फरवरी मतलब सोरी आठ फरवरी और आठ मार्च को तो guys find की तरफ से उसका refund भी आपको नहीं दिया जाएगा तो दोस्तों बिलकुल carefully सुन लेना इसमें आपका loss भी हो सकता है और इसमें आपका profit भी हो सकता है मैं दोनों आपको बताऊंगा loss क्या क्या है वो मैंने आपको बता दिये कि find की तरफ से आपको हर एक shopping पर 129 रुपीज का charge दिया जाएगा आपको delivery charge देना पड़ेगा चाहे आप एक बार shopping करो चाहे आप दो बार shopping करो coupon दोस्तों आपको एक साथ नहीं मिलेगा coupon दोस्तों आपको 7 परवरी यानि कि दोस्तों अगर 8 परवरी को shopping है तो एक दिन पहले ही आपको आपके mobile number पर coupon मिल जाएगा फिर 8 परवरी को आपको 12 से 14 गंटे मिलते हैं shopping के लिए यानि कि सुबस से लेकर आपको रात की 9 या 10 बज़े तक वो coupon एक्टिवेट रहेगा उसमें आप कोई भी shopping कर सकते हो इन केस अगर seller की तरफ से या फिर कुछ भी issue की वज़े से आपका product cancel हो जाता है चाहिए आपका 2000 का product हो वो अगर cancel हो जाता है तो आपको उसका refund नहीं मिलेगा नहीं आपको promo code वापस दिया जाएगा नहीं आपका shipping charge आपको refund किया जाएगा so guys ये criteria थे ये find की तरफ से rule निकल कर सामने आ रहा है जो कि मैंने आपको पूरा बता दिया है ये दोनों sale पर apply होगा दोस्तों 8 March वाली sale पर भी यही मतलब rule apply होगा और 8 फरवरी वाली sale पर भी यही rule apply होगा so guys अब आपके उपर है आपको shopping करनी है नहीं करनी बट मैंने आपको पूरा समझा दिया फिर भी आपको कोई doubt हो तो आप मुझे टेलेग्राम चैनल पर message कर सकते हो technical support विशाल नाम से मेरा टेलेग्राम चैनल बना हुआ है जाकर जरू से join कर लेना thank you guys चेहिन जे बारत वंद आपके मात्रम